सबसे पहले एवरेज की प्रॉब्लम, दूसरी आपके ब्रेक शू जल्दी जल्दी ख़त्म हुए, तीसरी दोस्तों आता हूँ। तो ये दोस्तों देख सकते हो जो ये टायर प्रॉपर आसानी से घूम रहा है ना, ये टायर ऐसे करना पड़ेगा, इस तरह से करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा जोर लगाना पड़ेगा आपको। अगर आप... दोस्तों सबसे पहले मैंने पिछले टायर पे जैक लगाया है, टायर एक आपको घुमा के दिखाऊंगा प्रॉपर घूम रहा है या नहीं घूम रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हिंज बनाया है दोस्तों, वो हिंज अगर इस तरह से खुला का खुला रह जा रहा है तो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, ये नट्स बहुत ज़्यादा हीट हो जाते हैं। सो हेलो गाइस, नमस्कार, क्या हाल चाल आप सबके। आज की जो वीडियो है दोस्तों, nano के एक भाई की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि भाई मेरे जो टायर है ना वो कुछ टाइम चलने के बाद बहुत ज़्यादा जाम हो जाते हैं, यानी जो उसका राइट टायर है वो जाम हो रहा है, एक टायर हो रहा है। हो सकता है आपकी कार में दूसरा वाला टायर हो रहा हो या पीछे का टायर हो रहा हो या दो टायर एक साथ हो रहे हो या आगे का या पीछे का। मतलब सिंपल सा ये है कि अगर आपकी कार का कोई भी टायर दोस्तों जाम हो रहा है, प्रॉपर तरीके से नहीं घूम रहा, कुछ कुछ टाइम चलने के बाद यानी पाँच किलोमीटर दो किलोमीटर चलने के बाद बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है दोस्तों, उसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम आ जाती है कार के अंदर। तो आज मैं उसी का सॉल्यूशन आपको बताने वाला हूँ, क्या चीज़ें आपको करनी है। ये जो मेनली प्रॉब्लम आती है दोस्तों, या तो आती है सर्दियों के टाइम पे, या आती है मेरे दोस्तों जब बारिश पड़ती है, बारिश के पानी में टायर घुसते हैं, बार बार चले जाते हैं बारिश के पानी में। और सर्दियों के टाइम पे इसलिए आती है क्योंकि जो ग्रीस वगैरह होती है वो चिपक जाती है दोस्तों सर्दी की वजह से। तो ये प्रॉब्लम जो मेनली आती है ये सर्दियों में और गर्मियों में इतनी नहीं आती। और यहाँ पे एक चीज़ और हो जाती है दोस्तों, आपके टायर हो सकता है ट्यूबलेस टायर हो तो बार बार पंचर की भी शिकायत आ रही हो, साइड लीक हो रही हो बार बार से, तो ये वाली प्रॉब्लम है दोस्तों। आज मैं प्रॉपर सोल्यूशन बताने वाला हूँ दोस्तों। nano कार का मेरे भाई का एक रिक्वेस्ट आ रहा था, nano भी है और किसी भाई के पास दूसरी कार है तो उसका भी सोल्यूशन दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों ये टायर ले लेते हैं हम, तो आ जाओ भाई पास में आ जाओ। तो दोस्तों ये जो हमारा फ्रंट टायर है ना, तो आपको सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, जो ये टायर है फ्रंट टायर आपका पिछले वाला कोई भी टायर हो तो आपको सबसे पहले क्या करना है ये चेक करने के लिए आपका कोई भी टायर जाम हो रहा है या नहीं हो रहा, आपको ये करना है कि आपको आपको करना ये है दोस्तों, जैक लगा देना है टायर के नीचे और टायर को इस तरह से घुमा के देखना है दोस्तों, चारों टायर को घुमा के देखना है। अगर वो फ्रीली और घूम रहे हैं, कोई भी एक टायर दोस्तों वो जाम हो रखा है बिल्कुल, तो समझ जाओ उसी टायर के अंदर प्रॉब्लम है और टायर बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, ये नट्स बहुत ज़्यादा हीट हो जाते हैं, इसकी हीटिंग की वजह से ये साइड जो है साइड लीक हो जाती है और पंचर होने लगता है बार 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 बार। अब यहाँ पे एक चीज़ है दोस्तों, इसका जो मैकेनिज़्म है अंदर ब्रेकिंग का मैकेनिज़्म है, उसके अंदर आपको दिखेगा कि यहाँ पे इस तरह से एक हिंज बना हुआ है दोस्तों। वो जब भी हम ब्रेक्स लगाते हैं ना nano के अंदर, वो हिंज इस तरह से खुल जाते हैं, इस तरह से खुलते हैं। जो उसका व्हील सिलेंडर है दोस्तों, व्हील सिलेंडर में से जैसे ही हम ब्रेक्स लगाते हैं तो प्रेशर बनता है, प्रेशर की वजह से दोस्तों वो खुल जाते हैं और उसके बाद इस तरह से लॉक हो जाते हैं। लेकिन वो बारिश में बार बार भीगने की वजह से या कई चीज़ें ऐसी हो जाती हैं उसके अंदर कोई कचरा आ जाता है, ग्रीसिंग वगैरह कम हो जाती है, तो वो हिंज जैसे ब्रेक लगाते हैं वो इस तरह से खुली की खुली ही रह जाती है दोस्तों। खुलने की वजह से ये हो जाता है दोस्तों। या आपकी कोई अदर कार हो दोस्तों, उसमें डिस्क पैड लगे हुए हैं, डिस्क पैड में दोस्तों इस तरह से लगे हुए हैं, जैसे हम ब्रेक्स लगाते हैं दोस्तों उसमें एक इतनी बड़ी दोस्तों क्लिप होती है, वो क्लिप दोस्तों जैसी ही दबती है यानी ब्रेक्स लगती हैं, वो ब्रेक्स रिलीज़ नहीं हो पाती है, वो रिलीज़ नहीं हो पाती है, उसकी वजह से दोस्तों वो टायर है जाम हो जाता है, प्रॉपरली रिलीज़ नहीं हो पाता और टायर हीट होने लगता है बहुत ज़्यादा। उसकी वजह से कार की ब्रेक्स के अंदर बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ जाता है। तो आपको ये चीज़ें चेक करनी पड़ेगी दोस्तों। सबसे पहले तो आपको टायर, चारों टायर पे जैक लगा लो, एक एक करके चेक कर लो, फ्रीली घूम रहे हैं तो समझ जाओ दोस्तों कि आपकी टायर के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर नहीं घूम रहे दोस्तों सेम वही दिक्कत आ जाती है दोस्तों। अगर आपकी टायर जो nano के अंदर तो इस तरह से हिंज बनाया है दोस्तों, वो हिंज अगर इस तरह से खुला का खुला रह जा रहा है तो आपकी ब्रेक शू बहुत जल्दी ख़त्म हो जाते हैं, यानी ब्रेक शू घिस जाते हैं प्रॉपर तरीके से, जल्दी जल्दी घिसते रहते हैं। और एक चीज़ यहाँ पे ये भी होती है कि आपकी जो टायर है दोस्तों वो घिसने की जो हिंज है वो खुले के खुले रहते हैं, घिसने की वजह से बार बार टायर पंचर की प्रॉब्लम आती है और आपकी एवरेज वगैरह पे बहुत प्रेशर पड़ता है दोस्तों, बहुत असर पड़ता है। अगर आपकी कार की एवरेज nano की आ रही है दोस्तों, 20 की एवरेज आ रही है तो आपकी 15 के समथिंग एवरेज हो जाएगी, एवरेज भी कम हो जाती है। तो ये कुछ सोल्यूशन आप कर सकते हो कि आपको सबसे पहले तो अगर कोई भी टायर है ये आप घर भी कर सकते हो, लेकिन आपको प्रॉपर जानकारी नहीं है तो मैं आपसे रिकमेंड करूंगा कि प्लीज़ किसी नियर बाय किसी भी जो भी अच्छा आपके पास मैकेनिक हो उस मैकेनिक से ठीक करवाओ कार को, नहीं तो दोस्तों प्रॉब्लम आ जाती है दोस्तों। दोस्तों वीडियो को लाइक करके आप बता सकते हो, साथ ही साथ आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे इस तरह की वीडियोस आती रहती हैं। साथ ही साथ आप हमें Instagram पे फॉलो कर लेना, क्योंकि मैं वहाँ पे रेगुलरली कोई भी आपके कमेंट्स हो मैं ज़्यादा पिक करने की वहाँ पे कोशिश करता हूँ, और आप यहाँ पे भी कमेंट्स कर सकते हो वीडियोज़ में, मैं प्रॉपर जानकारी देने की पूरी कोशिश करता हूँ दोस्तों। दोस्तों सबसे पहले मैंने पिछले टायर पे जैक लगाया है, टायर एक आपको घुमा के दिखाऊंगा प्रॉपर घूम रहा है या नहीं घूम रहा है, ठीक है। तो आइए मैं दिखा देता हूँ आपको किस तरह से लगाया मैंने जैक। तो ये जैक लगाया दोस्तों, तो दोस्तों ये थोड़ा टाइटली घूमता है, तो यहाँ पे थोड़ी मेहनत तो आप लोग आपको करनी पड़ेगी, क्योंकि जब मेहनत करोगे ना तो उसकी वजह से होगा ये, आपके पूरे टायर का पता चल जाएगा कि कौन सा टायर ज़्यादा हीट कर रहा है। अगर आपको पता है तो फिर आप ठीक करवा सकते हो उसको। तो ये दोस्तों मैंने देख सकते हो यहाँ पे टायर अभी थोड़ा सा रह गया है, इसे और मैं उठा लेता हूँ जैक पे।
फाइनली मैंने उठा दिया है। अब इसकी दोस्तों मैं हैंड ब्रेक मैंने खींच रखी है, हैंड ब्रेक रिलीज़ करके आता हूँ मैं अभी। तो जब मैंने टायर जैसे ही मैंने यहाँ पे यहाँ पे जैक लगा चुका हूँ मैं, अब आपको दिखाता हूँ। तो ये दोस्तों देख सकते हो जो ये टायर प्रॉपर आसानी से घूम रहा है ना, ये टायर ऐसे करना पड़ेगा, इस तरह से करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा जोर लगाना पड़ेगा आपको। अगर आपकी टायर के जो भी यहाँ पे व्हील है वो जाम हो चुके हैं ना ब्रेक की वजह से, तो वो इस तरह से जाम होगा, वो आपको सिंगल हैंड से होगा ही नहीं। तो ये दोस्तों देख सकते हो मैं सिंगल हैंड से आसानी से कर रहा हूँ, यानी इसके अंदर कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं है जिसकी वजह से ये टायर जाम हो रहा है या कोई भी ऐसी प्रॉब्लम कार के अंदर है ही नहीं। इस तरह से आप चारों टायर को एक बार ही चेक कर लो आसानी से। अगर आपको लगता है कि कोई भी टायर जाम है तो प्लीज़ जाके मैकेनिक से खुलवा लो। अगर आपको आता है खुद से करना तो खुद से भी ट्राई करके खोल लो उसे दोस्तों, नहीं तो आपकी कार के अंदर दोस्तों कई प्रॉब्लम आ सकती है। सबसे पहले एवरेज की प्रॉब्लम, दूसरी आपके ब्रेक शू जल्दी जल्दी ख़त्म हुए, तीसरी दोस्तों जल्दी से जल्दी पंचर हो गई, यानी जो भी साइड है साइडें लीक हो जाएंगी जल्दी जल्दी। तो ये कई ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है दोस्तों, आपको ठीक करवाना चाहिए। यही है कुछ मेरा सोल्यूशन। तो आपने देख लिया दोस्तों, वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर से बता देना, क्योंकि हम पे इस तरह की अब मैं वीडियो लेके आने की पूरी पूरी कोशिश करता हूँ। हो सकता है वीडियो थोड़ी लेट आ रही हो यार, मैं थोड़ा जॉब के चक्कर में पड़ रहा हूँ, तो आप इस तरह से देख सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों कार के अंदर। तो यही है कुछ वीडियो में। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी कमेंट्स हो आपके या कोई अदर वीडियो से रिलेटेड कोई भी कमेंट्स हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताना, क्योंकि यहाँ पे इस तरह की मैं वीडियो लेके आने की पूरी पूरी कोशिश करता हूँ ताकि आप अच्छे से समझ सको मेरे दोस्तों। तो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही साथ आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी ऑल पे कर लेना, क्योंकि यहाँ पे इस तरह की वीडियोस आती रहती है। मिलेंगे हम इसी के साथ एक नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक पे, तब तक के लिए मेरे दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।
Cholo. Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust no.